बाल में तेल लगे हैं तो इसको इग्नोर करना, क्योंकि तबीयत अप डाउन होते रहते हैं। लेकिन Blogger Vikash के चैनल पे कंटेंट क्वालिटी में कोई अप डाउन नहीं होगा, हमेशा प्रीमियम क्वालिटी के कंटेंट फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि वीडियो शुरू होने से पहले ही लाइक कर दिया करो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे Niche Selection के बारे में। कल का जो वीडियो था ट्रेनिंग में, उसमें हमने किया था दूसरे पार्ट में कि नीश फाइंडिंग किस किस वे से कर सकते हैं, पूरा मास्टर क्लास बताया। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो जाके देखो, तब ये Training Part 3 कंटिन्यू करना। तो आज के वीडियो में हम Niche Selection पे बात करेंगे, क्यों Niche Selection इतना ज़रूरी होता है। देखो, अगर हम कोई टारगेट सेट करते हैं तभी हम वो उस गोल को अचीव कर पाएंगे। तो Niche Selection वही है कि किस टारगेट का नीचेज हमें सेलेक्ट करना है, तो यही हम टारगेट सेट करते हैं, इसीलिए Niche Selection बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Let suppose आपको नई दिल्ली जाना है और आप अब पटना स्टेशन पे खड़े हैं जो कि बिहार में है, तो आप इसमें से ट्रेन ए सेलेक्ट करेंगे या ट्रेन बी? ऑफ कोर्स आप कॉमन सेंस से ट्रेन ए को पकड़ेंगे, क्योंकि वो नई दिल्ली की तरफ जा रही है और आपको नई दिल्ली ही जाना है। यहाँ पे आपका कॉमन सेंस काम कर रहा है, लेकिन जब बात आती है यूट्यूब और blogging की तो आपका कॉमन सेंस फेल हो जाता है। वो कैसे मैं बता देता हूँ, क्योंकि आपको यहाँ पता तो होता ही नहीं है कि कौन से नीश पे मुझे काम करना है, blogging में क्या करना है नहीं करना है। आप यूट्यूब पे आते हो, 20 लाख 1 करोड़ इनकम वाले वीडियो देखते हो और झट से Hostinger खरीद के उनकी ट्रेन में बैठ जाते हो। 3 महीना 4 महीना 6 महीना टाइम दे के वो ट्रेन से कुछ दूर आगे चलते हो, तब तक तुरंत एक और वीडियो आ जाता है, copy paste chat GPT blogging से लाखों करोड़ों कमाओ। फिर वहां से ट्रेन मोड़ के इनके Hostinger खरीद के आप इसकी ओर मुड़ जाते हो। फिर इसी चक्कर में आपका साल भर टाइम वेस्ट हो गया रहता है और आप blogging में कुछ नहीं कर पाए रहते हो। आपका फ्रस्ट्रेशन और पैसा टाइम सब बर्बाद हो गया रहता है। अब इसको नीच से रिलेट करते हैं। देखो, आपको तो पता ही नहीं है ना कि कौन से नीचेस पे काम करना है, उसके क्या आउटकम हो सकते हैं, कितना इनकम हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, ये पता नहीं रहता है। और आप क्या करते हो कि सीधे वीडियो देख के डोमेन बुक कर लेते हो। और डोमेन क्या बुक करते हो, योजना, multiniche, news site, movie, network के सारे डोमेन बुक करते हो और काम करना शुरू कर देते हो। कुछ दिनों के बाद रिजल्ट नहीं आता है, जहां तहां से पता करके इस चैनल के बारे में पता चलता है और तब आके मेरे से टेलीग्राम ग्रुप में बोलते हो, भैया अब मैंने तो डोमेन लेके ही गलती कर दिया, मल्टी नीच को क्या मैं माइक्रो नीच में कन्वर्ट कर सकता हूँ या क्या मैं सब डोमेन लेके उस पर काम कर सकता हूँ। तो ये ऐसे काम नहीं होता है। आपको पहले से ही आपको गोल डिसाइड होना चाहिए कि कौन से नीश में मैं काम करूंगा, कितना आर्टिकल करूंगा, इससे कितना इनकम होगा और ये साइट का वैल्यू कितना होगा। ये चीज़ें आपको पहले पता होना चाहिए। ये नहीं कि आप स्टेशन पे चले आए और आपको पता ही नहीं है मेरे को कहाँ जाना है नहीं जाना है, किसी भी ट्रेन में चढ़ रहे हो, कहीं से उतर रहे हो, इधर वापस आ रहे हो, उधर जा रहे हो और इसी लूप होल में आप फंस जा रहे हो और यहीं पे आपका सक्सेस नहीं होता है। इसीलिए Niche Finding, Niche Selection बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कैसे एक अच्छा नीच फाइंड करो।
कैसे आप अपना डेस्टिनेशन पता करो कि कहाँ मुझे जाना है, वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसीलिए Niche Selection बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए कि मैं कौन से डेस्टिनेशन पे जाने वाला हूँ, दिल्ली जाऊँगा, बॉम्बे जाऊँगा, कोलकाता जाऊँगा, कहाँ जाऊँगा। उसके लिए आपको प्रॉपर एक पाथ सेलेक्ट करना पड़ता है और आपके पास एक प्लान होना चाहिए कि कौन से ट्रेन से जाऊंगा, रिजर्वेशन से जाऊंगा या कैसे जाऊंगा। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए और आपका अपना गोल पता होना चाहिए कि मैं अगर दिल्ली जाऊं, कलकत्ता जाऊं तो किस लिए जाऊं। सेम यही ब्लॉग में होता है कि मेरे को कहाँ जाना है, मैं ब्लॉग में पर मंथ दो सौ डॉलर कमाऊंगा कि तीन सौ डॉलर कमाऊंगा, ये कैसे पता चलेगा? एक Niche Selection के बेस पे ही आपको ये सारी चीज़ें पता चलेगी। और कौन सा रास्ता फॉलो करना है, मुझे टोटल कितना आर्टिकल करना है, कौन कौन से कीवर्ड पे लिखना है। अब लोग तो नीश ले लेते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि कौन से टॉपिक पे कंटेंट लिखना है, तो इसीलिए Niche Selection इंपॉर्टेंट हो जाता है बहुत ज़्यादा। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Niche Selection कैसे करते हैं और राइट तरीका क्या है नीश सेलेक्ट करने का, और नीश सेलेक्ट करने के लिए फार्मूला क्या है, और कैपेसिटी मेथड जो मैं हमेशा बात करता हूं उसको हम डिटेल में समझेंगे। तो कैपेसिटी मेथड इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? कैपेसिटी मतलब आपकी अपना क्षमता, थोड़ा ठेठ भाषा में और थोड़ा हार्श वर्ड में बोलेंगे तो आपका अपना औकात, मेरा अपना औकात। तो देखो, हर किसी का अपना अलग अलग लेवल का कैपेसिटी होता है। इस दुनिया में लोग सक्सेस अपने कैपेसिटी, अपने टैलेंट और अपने नॉलेज के बेस पे होते हैं। कुछ लोग डांस में सक्सेस होते हैं, कुछ लोग सिंगिंग में सक्सेस होते हैं, कुछ लोग स्टडी में सक्सेस होते हैं क्योंकि वो उसमें बेस्ट होते हैं, कुछ लोग टीचिंग करके, अरे सॉरी, कुछ लोग सपने दिखा के सक्सेस होते हैं, लाइक महीने का एक करोड़ कमाओ, फिंगर ले लो, Hostinger ले लो, या पता नहीं क्या क्या, तब जाके वो सक्सेस होते हैं। तो इसी बेस पे आपको अपना क्षमता फाइंड करना है। ये सपने दिखाने वाला आप भूल जाओ, ये सारी चीज़ें बहुत गलत है। आप एक तरफ से इनकम करोगे, दूसरे तरफ से भगवान जी आपसे ले लेंगे। तो आपको अपना ये कैपेसिटी फाइंड करना है कि मैं कौन से नीश में अच्छा कर सकता हूँ, वो सारी चीज़ें हम बात करेंगे फर्दर। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जान लेते हैं हम। हमेशा एक पार्टिकुलर नीश में काम करो, एक ही चीज़ में। चीज़ों को मिक्स करने की कोशिश मत करो, लाइक टेक में हेल्थ भी कर लो, दिस कर लो, डैट कर लो, ऐसा नहीं करना। अगर आप स्टॉक मार्केट कर रहे हो तो स्टॉक मार्केट में ही करो, उसी में अथॉरिटी बनाओ, या नहीं कि उसमें लोन घुसा दो, दिस घुसा दो, डैट घुसा दो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। कल वाले नीच वाले वीडियो में देख लो कि कैसे वहाँ से नीसेस फाइंड करते हैं। नीसेस होता है टॉपिक कैटेगरी जिसके ऊपर हम ब्लॉग बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद पार्टिकुलर कैटेगरी में आप एक अथॉरिटी बनाओ। यहाँ अथॉरिटी का मतलब ये नहीं होता है कि डीएपीए, अगर आप अथॉरिटी का मतलब होता है ना कि आप किस लेवल का कंटेंट उसमें डाल रहे हो, गूगल का ट्रस्ट फैक्टर उस पर बन रहा है कि नहीं, लोगों का ट्रस्ट फैक्टर बन रहा है कि नहीं, वही अथॉरिटी होता है। उसके बाद ये कोशिश मत करो कि मैं सब चीज़ कवर कर लूँगा। जो नए ब्लॉगर होते हैं ना, वो सोचते हैं मैं क्रिकेट भी कवर कर लूँ, न्यूज़, पॉलिटिक्स, this that सब कवर कर लूँ। क्यों कवर कर लूँ?
क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगा तो बहुत ज़्यादा इनकम होगा। दोस्त उसमें ट्रैफिक आएगा ही नहीं, आप बहुत ज़्यादा के चक्कर में मत पड़ो और इस चक्कर में मत पड़ो कि अपने दुकान में मैं पनीर भी बेच लूँगा, चिकन भी बेच लूँगा, किस लिए कि पैसे होंगे। तो इस हिसाब से कोई भी आपकी दुकान में नहीं आएगा। अगर आपका दुकान एक नीच पे बहुत ज़्यादा फेमस है तो बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे आएंगे। ये चीज़ें आप अपने आप आसपास के मार्केट में देख सकते हो कि कोई एक दुकान एक चीज़ के लिए फेमस है, इसलिए लोग वहाँ पे आते हैं, जाते हैं और उसका बिजनेस अच्छा होता है। अब देखो फार्मूला के ऊपर बात कर लेते हैं कि फार्मूला क्या होता है आपको अपने लिए नीचे सेलेक्ट करने का। सबसे पहले तो आ, कल का जो वीडियो था हमने उसमें कीवर्ड्स बहुत सारे देखे, बहुत सारे नीचेस देखे, लेकिन उसको सेलेक्ट कैसे करेंगे, उन कीवर्ड्स को उठा के आपको गूगल में जाके सर्च करना है, टॉप टेन टॉप ट्वेंटी रिजल्ट्स देखना है और वहाँ पे आपको ई एम डी और P M D domain select करना है जो कि आपके कंपटीटर के डोमेन होंगे। तो ई एम डी डोमेन क्या होता है, जो एग्जैक्ट मैच डोमेन होता है। पी एम डी क्या होता है, जो पार्शियल मतलब थोड़ा बहुत मैच करता है। तो कल हमने रिमोट टीवी रिमोट के बारे में बात किया था, ये वीडियो आप कल वाला देख सकते हो। तो एक था एप्पल टीवी रिमोट। तो लेट सपोज आपका कीवर्ड जो मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ ये Apple TV remote, exact keyword के साथ हम डोमेन लेते हैं तो उसको एग्जैक्ट मैच डोमेन बोलते हैं। जैसे कि Apple TV remote dot com, exact Apple TV remote इस इस डोमेन में आ रहा है तो ये एग्जैक्ट मैच। वहीं थोड़ा बहुत मैच करे like Apple TV remote guide, guide यहाँ पे एक्स्ट्रा आ रहा है ना, तो इसको पार्शियल मैच डोमेन बोलेंगे। तो इस टाइप की अगर साइट आपको मिलती है तो उनको उठाओ और फर्दर उसको चेक करना होता है। उसमें क्या हमें चेक करना होता है कि उनके आर्टिकल कितने हैं, उस साइट ने फर्दर उसमें कितना आर्टिकल किया हुआ है, ये चीज़ें हमें चेक करना होता है। जो कि ऑलरेडी हमेशा मैं ये बात कर चुका हूँ, बहुत जगह बात किया है, वो सारी वीडियो आप जाके देख सकते हो, जैसे नीच फाइंडिंग सीरीज है वो सारा चीज़। तो देखो हम लोग जैसे हमारे पास एक्सपीरियंस है तो हम कंपटीटर ऐसा चूज करते हैं जिनका 300, 400, 500 इवन 600 आर्टिकल है, तब भी हम लोग उसको बीट कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास पूरी टीम है, आर्टिकल राइटिंग एक्सपीरियंस सारा चीज़ है। लेकिन मैं ये सजेस्ट करता हूँ एक नए ब्लॉगर को कि आप छः महीना में कितना आर्टिकल कर सकते हो। कोई 50 करता है, कोई 100 कर सकता है, तो उसी बेस पे आप एक नीच सेलेक्ट करो। तो हम यहाँ पे ये चूज करते हैं कि 50 से 100 या 110, 120 के रेंज में आर्टिकल हो तो आप वो साइट उठा सकते हो। उसके बाद रूट डोमेन देखते हैं। रूट डोमेन बैकलिंक से रिलेटेड होता है कि रूट डोमेन जितना कम हो वो चूज करते हैं। अब देखो यहाँ रूट डोमेन क्या होता है, एक साइट है कोरा डॉट कॉम, एक साइट है माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम। तो आप माइक्रोसॉफ्ट से 100 बैकलिंक लोगे तो बैकलिंक काउंट होगा 100, लेकिन डोमेन कितना है एक, डोमेन एक ही है माइक्रोसॉफ्ट। वहीं कोरा से आप बैकलिंक लोगे 10 तो बैकलिंक काउंट होगा 10, लेकिन कोरा क्या है एक ही डोमेन है। तो कोरा डॉट कॉम और माइक्रोसॉफ्ट मिला के कितने डोमेन हो गए, दो डोमेन हो गए। तो इसी को हम रूट डोमेन बोलेंगे। लेकिन बैकलिंक कितना हुआ 100 और 10, 110 बैकलिंक होगा। तो हम बैकलिंक पे नहीं ध्यान देके रूट डोमेन जो दो हो रहा है उसी पे ध्यान देंगे, बाकी इसको प्रैक्टिकली हम आगे समझेंगे। तो चलिए थोड़ा सा कुछ नीचेस फाइंड करते हैं।
ये वीडियो दूसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पहली बार मैंने रिकॉर्ड किया था तो उसमें ऑडियो नहीं आया था, तो इसी वजह से थोड़ा सा इशू और थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो कोई बात नहीं। पहला हमने कल बात किया था रिमोट के ऊपर, जैसे टीवी रिमोट था, एप्पल टीवी रिमोट हो गया, एलजी हो गया, सैमसंग हो गया। तो एलजी टीवी रिमोट एक बार देख लेते हैं, ठीक है। रिमोट नॉट वर्किंग, और ये सर्च एक बार कर ले, ठीक है। और आपको वन बाय वन नीचे चले जाना है। अब इसमें देखो टीवी रिमोट एलजी, इन तीनों से रिलेटेड जो भी डोमेन मिले ना उसको पिकअप कर लेना है हमें, ठीक है। अब आपको वन बाय वन नीचे देखो, ये पहले ही वीडियो मैं रिकॉर्ड कर चुका था तो ये आपको दिख रहा है। तो ये देखो एलजी टीवी से रिलेटेड ये पूरा साइट बनाया हुआ है, तो इसको एक बार साइड करते हैं और कोई साइट देखते हैं जो रिमोट और टीवी से रिलेटेड हो, एक बार देख लेते हैं। थोड़ा सा और आपको नीचे जाना है, कुछ ना कुछ मिलेगा ही। देखो ये smart TV remote app remote से रिलेटेड है, ठीक है। बाकी तो ये दो साइट हो गई, इनको हम क्या करेंगे, होम पेज पे चले जाएंगे, ठीक है। और आपको इनका डीए वगैरह देखना है तो ये मोज बार का जो एक्सटेंशन है वो डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हो। अब इसका हम आर्टिकल लेंथ देखते हैं, तो साइट मैप खोलेंगे, टोटल आर्टिकल कितना इन लोगों ने किया है वो हमें चेक करना है। तो इसका भी साइट मैप हम साइट मैप एक बार ओपन कर लेते हैं। पोस्ट में जा रहे हैं, इसके भी पोस्ट में एक बार, तो इसमें देखो 341 यूआरएल्स है, मतलब 341 पोस्ट है। तो as a new blogger, as a beginner, क्या आप 341 पोस्ट साल भर 6 महीना में कर सकते हो? ये आपको खुद से सोचना है और समझना है, ठीक है। हमने रखा था कि नए ब्लॉगर को 50, 100, 120 के रेंज में हो तभी आप लोग काम करो, ज़्यादा हो, जैसे ये ज़्यादा हो रहा है तो आपको इसमें नहीं करना है। तो एक ये टीवी रिमोट से रिलेटेड हो गया, तो ये पहले ही हम छट जा रहे हैं तो इसको नहीं करना है। दूसरा था मॉनिटर के ऊपर, तो मॉनिटर में हमने क्या देखा था, गेमिंग मॉनिटर एक देखा था, ठीक है। उसके बाद कीवर्ड रिसर्च मास्टर क्लास में मैंने पूरा बताया कि कीवर्ड कैसे रिसर्च करते हैं। तो ये क्वेश्चन आंसर मेथड है। तो देखो ये ऑफिस वर्क के लिए मॉनिटर सही रहेगा या प्रोग्रामिंग के लिए, तो जो आप जिससे कनेक्ट कर रहे हो ना उसी पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं देखो कोडिंग में थोड़ा ज़्यादा कनेक्ट कर पाता हूँ, तो इसीलिए मैं कोडिंग में एक बार प्रोग्रामिंग वाले में सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो प्रोग्रामिंग में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ नीचे आएंगे और हम क्या देखेंगे, गेमिंग मॉनिटर से रिलेटेड कोई साइट है या मॉनिटर से, तो उसको चूज करेंगे। एक बार आप लोग टॉप 10 में देख लो, यहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा है। सी मोर रिजल्ट पे आप मोर रिजल्ट पे क्लिक करोगे तो और साइट शायद मिले, नहीं मिल रहा है तो आप एक बार और रिफ्रेश करो। बहुत बार ये बहुत सारे एक्सटेंशन की वजह से रिलोड नहीं हो पाता है। हाँ, तो अब ये लोड हो रहा है, ठीक है। तो आपको सेकेंड पेज तक जाके थोड़ा बहुत चेक कर लेना है। बहुत बार लोग पहले पेज चेक करके ही छोड़ देते हैं। तो देखो ये पहले वीडियो रिकॉर्ड किया हुआ था मैं, तो देखो ये मॉनिटर से रिलेटेड एक साइट है। देखो बाकी और नीचे आप जाके सिलेक्ट कर सकते हो, जो अगर आपको दिखे तो आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। देखो ये गैजेट डायरी करके है, गैजेट से रिलेटेड है। अब देखो मॉनिटर हाइप है, इसके भी होम पेज पे चले जाते हैं हम लोग, और ये गैजेट वाले के भी होम पेज पे हम लोग चले जाते हैं, ठीक है। तो ये इंडियन साइट है, ये यूएसए साइट है। तो आपको जिस जगह का टारगेट करना है वहाँ के कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं। उसके लिए keyword research master class video follow करो, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। बाकी देखो ये हमने क्या किया, इसका पोस्ट काउंट हमने देखा तो इसमें कितना है, 62 पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद अब एक बार इसका देख लेते हैं, इसमें पोस्ट कितने हैं, ये शायद होम पेज है सिर्फ, और ये देख लेते हैं ये पोस्ट, ये पोस्ट काउंट है 116, मीन्स हमारे रेंज में है 100, 110, 120 बोला था, तो उस रेंज में ये आ जाएगा। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। उसके बाद इनका ट्रैफिक देखने के लिए एक आइडिया ले सकते हो, ये बस आइडिया के लिए ही लेना है, ये नहीं कि ये लकीर हो गया कि इतना ट्रैफिक है तो इतना ही होगा, नहीं, ये जस्ट फॉर आइडिया है, ठीक है, कि कितना इस पे ट्रैफिक आ रहा है। उसके बाद इनके अब हम लोग ये जब हमारे रेंज में आ गए ना, तो इसके अब हम लोग बैकलिंक या रूट डोमेन है वो चेक करेंगे। तो वो कैसे चेक करेंगे, वो कैसे चेक करेंगे, फ्री बैकलिंक चेकर एचरेफ का है। बहुत लोग फ्री का नाम सुन के दूर भागने लगते हैं कि ये फ्री है, गलत बताएगा, इससे काम नहीं होगा, हमें जब चाहिए तब पेड ही चाहिए। तो उसका भी आज एक मिथ को जो है वो हटा देता हूँ मैं। ये देखो मॉनिटर्स हाइप पे लिंकिंग वेबसाइट जो है वो रूट डोमेन है, तो 45 आ रहा है। ये बिल्कुल फ्री टूल है, ठीक है। लेकिन अब इसी को मैं आपको एक अट्ठारह बीस हज़ार का टूल है उसमें चेक करके दिखा देता हूँ। सेम एचरेफ का ही है, जिसका पेमेंट हम लोग बीस हज़ार के आसपास करते हैं, अठारह बीस हज़ार के। और इसको एक बार देख लेते हैं, इसका रूट डोमेन देख लेते हैं कितना आ रहा है, 45, देख रहे हो रेफरिंग डोमेन। तो ये देखो बीस हज़ार का टूल है और ये देखो फ्री टूल है। आपको अपने काम से मतलब रखना चाहिए, पेड है कि फ्री है इस पे नहीं जाना चाहिए दोस्त। सेम अब हम इंडियन साइट पे एक बार चेक कर लेते हैं कि इस पे कितना बैकलिंक है। एक बार इस पे कितना है, 30 है, ठीक है। अब फ्री वाले में देख लेते हैं कि ये कितना दिखाता है, फ्री वाले में भी 30 दिखा रहा है। तो ऐसे चीज़ों को आप पकड़ के लिए चलोगे ना तभी जाके आप सक्सेस हो पाओगे। आपको ये दिमाग में कचरा निकाल देना है कि पेड टूल है तभी मैं कुछ कर सकता हूँ, नहीं, आप फ्री टूल के मदद से ही बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। बेसिकली फ्री टूल से ही आप अच्छी अच्छी चीज़ें सीख सकते हो, पेड टूल से नहीं हो जाता है। नॉलेज से सारा चीज़ होता है, जितना ज़्यादा आप घिसोगे उतना ज़्यादा आपको नॉलेज रहेगा, तभी आप चीज़ों को कर पाओगे। तो इस मेथड पे हम एक नीच सेलेक्ट करेंगे, आपको जो अच्छा लग रहा है वो साइट को चूज कर सकते हो। लेकिन इसमें देखो प्रॉब्लम एक ये होता है कि ये इसमें पता नहीं चल पाता है कि मंथली इनकम कितना होगा, ये साइट अगर सेल होगी तो कितने में होगी, ये श्योर शॉर्ट मेथड नहीं पता चलता है। लेकिन कुछ एक्सपीरियंस बंदे हैं, जैसे छः महीना, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना, तो वो मल्टी नीच पे न्यूज़ फलना ठिकना साइट पे काम करने के बजाय इस सब पे काम कर सकते हैं। तो थोड़ा सा भी अगर इनकम होता है पचास डॉलर सौ डॉलर पर मंथ का, तो ये सब सारी साइटें चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार डॉलर में सेल हो जाती है। इनका यही फ़ायदा है। तो इस बेस पे आप चूज कर सकते हो। लेकिन मैं आपको एक श्योर शॉट मेथड भी बता देता हूँ जिस पे आपको पता रहेगा कि मेरे को इसमें कितना इनकम हो सकता है, ये साइट मेरे को कितने में सेल हो सकती है और मेरे को कितना आर्टिकल करना है, ये सब भी अब जान लेते हैं। तो चलिए वो भी देख। लेकिन sure shot method क्या है जिसमें पता चल जाए कि हमारा इतना का ही चांस है, इतना तक वैल्यू का हम साइट क्रिएट कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे? तो कल मैंने बताया था फ्लिपा मेथड और मोशन इन्वेस्ट मेथड, तो वहां से आप sure shot site find कर सकते हैं। कैसे, वो मैं एक बार दिखा देता हूं। तो यहाँ फिलिपा में जाके जैसे कल, कल मैंने बताया था ना, वैसे ही सेम टू सेम करना है, ठीक है। <clears throat> और इसको क्लियर कर देना है, ठीक है। और सीधे आके आपको नीचे कहाँ सबसे नीचे आना है और ये रिसेंटली सोल्ड पे क्लिक करना है, ठीक है। और ये ओप और ये ओपन हटा देना। तो देखो इससे ये पता चलेगा ना कि ये साइट बिक गई है, किसी ने इसको खरीदा है, मीन्स कि इसमें वैल्यू था, ये साइट वैल्यू प्रोवाइड कर रहा था। अब देखो, अब अपने औकात अपने आइडिया अनुसार इस पे आपको आगे काम करना है, तो वो कैसे करेंगे वो हम देखते हैं एक बार, ठीक है। यहाँ पे कंटेंट में आके ब्लॉग पे क्लिक करके बाकी सारी चीज़ों को हम छोड़ देंगे, ठीक है। अब देखो मंथली हमें क्या करना है रेवेन्यू, कि कम से कम ये साइट सौ डॉलर तो कमा ही रही होगी, ठीक है। लेट सपोज रेवेन्यू कर देते हैं, प्रोफ सौ डॉलर ही कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ भी सौ डॉलर कर लेते हैं, ठीक। तो ये हमें एक बार आइडिया लग जाएगा। और देखो बहुत जो नए ब्लॉगर होंगे ना, वो मैक्सिमम में दो सौ डॉलर भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं और ये कम से कम वाले को हटा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें एक छोटी छोटी साइट आपको मिल जाएंगी जिस पे आप काम कर सके, उसको दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार डॉलर में सेल कर सकते हो। तो ये साइटें अब देखो आपको मैं दिखा रहा हूँ कि ये सेल हुई है, कल जो मैंने दिखाया था। तो अब आपको इस सबको वन बाई वन ओपन करके देख लेना है, ठीक है। जो आपको अच्छा लगे उसको आप वन बाई वन ओपन करके देखो, इनमें देखो कि इन्होंने कितना आर्टिकल किया हुआ है, ठीक है। ये पर मंथ अंठावन डॉलर ही कमा रहा है, तो लेकिन देखो इसका आर्टिकल कितना है और ये सेल हुआ है कितना, दो हज़ार डॉलर के आसपास, ठीक है। और देखो ये चार ईयर पाँच ईयर देख के नहीं घबराना है, बहुत बार ये एक्सपायर्ड डोमेन होता है तो ये एज साइट के एज ज़्यादा दिखाई देते हैं, ठीक है। अब देखो ये कॉफ़ी से रिलेटेड है ये साइट, तो इसको भी एक बार ओपन करके देख लेते हैं। और ये साइट को हम सेम वैसे जैसे हम लोग कैपेसिटी मेथड से चेक करते हैं सेम वैसे ही चेक करेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, हम लोग साइट मैप डालेंगे कि इसमें कंटेंट कितना है दोस्त। ये साइट कॉफ़ी वाला भी खोल लेते हैं। अब देखो ये पोस्ट देखेंगे फूड स्केल वाले में तो कितना पोस्ट है, बाईस पोस्ट है, ठीक है। पेज में देखो पेज कितना है, सात है। तो मान लो कि तीस के नीचे ही इसमें पोस्ट है और ये साइट कितने में सेल हुई है, ये साइट कितने में सेल हुई है दोस्त, ये देखो दो हज़ार डॉलर में ये साइट सेल हुई है बाईस पोस्ट वाली। तो ऐसे ही sure shot site आपको फाइंड करना है जो कि कम पोस्ट हो और लिंक कम हो, उसको फाइंड करो और उसको चूज करो। तो इसको पता चल जाएगा कि ये साइट मैं जब बना लूँगा पचास डॉलर हंड्रेड डॉलर कमाऊंगा तो मेरा वैल्यूएशन कितना बनेगा। अब इसका बैकलिंक फ्री वाले से चेक कर लेते हैं कितना है। देखो 153 है। तो अगर ये आपके रेंज में लग रहा है कि मैं ये सारे बैकलिंक बना लूंगा तो ये आप इस पे काम कर सकते हो। दूसरा देखो ये साइट था कॉफ़ी वाला, तो कॉफ़ी वाला साइट ओपन हो गया। अब इसमें देखते हैं कितना पोस्ट है। इसमें पोस्ट काउंट देखो 200 से ज़्यादा है। तो ये आपको देखना है कि मेरे को कौन सी साइट चूज करनी है और ये सारे साइट के डाटा यहाँ पे आपको दिखाई देंगे कि मंथली कितना पेज व्यू आ रहा है, डेली कितना पेज व्यू आ रहा है, मंथली कितना रेवेन्यू हो रहा है, ये सारा डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, लेकिन हम जो नीच चूज करेंगे इसमें से आज नहीं चूज कर रहे हैं, आप इसमें से चूज कर सकते हो अपने अनुसार। यहाँ पे डाटा भर के 200, 300, 400 डॉलर जो मन करे यहाँ भर के आप यहाँ से श्योर शॉट साइट चूज कर सकते हो। हम जो साइट चूज करने वाले हैं वो मोशन इन्वेस्ट पे चूज करेंगे, ठीक है। और यहाँ से बाई साइट में जाके आप यहाँ से सारे डिटेल निकाल के चूज कर सकते हो, व्यू अवेलेबल साइट। और सब साइट के आप डाटा देखो, डिटेल्स देखो कि मंथली कितना इसका इनकम है, 116 डॉलर, और विजिटर पर मंथ बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी इसका आस्किंग प्राइस इतना है, ठीक है। तो आपको ये इस पर नज़र करा के रखना है कि ये साइट सेल हुई कि नहीं हुई। अगर ये साइट सेल होगी तो आप उस पर काम करना शुरू कर दो। तो वो कैसे पता चलेगा, ये ये व्यू लिस्टिंग वाला जो लिंक है ना, ये कॉपी करके रखो, ठीक है। और बार बार इसी पे विजिट करोगे ना तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा साइट सोल्ड। तो हमने एक वीडियो किया हुआ है टेक नीश ब्लॉग आइडियाज पे, जिसपे मैंने कवर किया था, एक नीश था स्पॉटिफाई के रिलेटेड, ठीक है। और उसके बाद सेम हमने एक किया है लाइव आर्टिकल राइटिंग वीडियो, जिसपे जिसमें हमने एक टॉपिक स्पॉटिफाई के ऊपर पूरा आर्टिकल लिखा है डेढ़ घंटे में आपके सामने लाइव करके। यूट्यूब में आज तक ऐसा कोई नहीं करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप बहुत कम लोग करते हैं, ठीक है। तो वो मैं दिखाने वाला हूं कि स्पॉटिफाई के ऊपर मेरे को एक ईमेल आया था। तो देखो ये ईमेल आया था स्पॉटिफाई सॉल्यूशन का, ठीक है। तो मैंने देखा चलो ये तो हम लोगों ने इस पर काम भी किया हुआ है और बातें भी किया है, वीडियो भी बनाया है, तो इसी को एक बार देख लेते हैं। तो मैं इसको ट्रैक कर रहा था कि ये सेल हो रहा है कि नहीं। तो देखो क्या पता चलता है कि ये साइट क्या हो गई है, सेल हो गई है। और मंथली विजिट कितना था इस पर, बीस हज़ार के आसपास, मीन्स डेली का छः से सात सौ कहीं विजिट था। और ये साइट सोल्ड हो गई है। और कितने में ये साइट सोल्ड हुई है, और ये साइट का जो प्राइस था वो देखो सात हज़ार चार सौ डॉलर के आसपास था, मतलब पाँच लाख के ऊपर ये साइट सेल हुई होगी। तो ये साइट बिक चुकी है। तो इसी पे हम लोग ये चूज करके काम कर सकते हैं। मंथली इनकम दो सौ अठारह डॉलर के आसपास हुआ करता था। और आर्टिकल देखो कितना है, एक सौ एक आर्टिकल है जो कि हमारे रेंज में है। और बाकी क्या रह गया कि एक बार हम इसका क्या चेक कर लेंगे, एक बार इसका बैकलिंक चेक कर लेंगे, ठीक है। तो ये पेड में चेक कर लेते हैं, एचरेफ में कितना दिखा रहा है, दो सौ इक्यानवे, ठीक है। और ये फ्री में कितना दिखा रहा है, इसमें भी दो सौ इक्यानवे ही दिखा रहा है। तो इसको मैं चूज करके लेके चलता हूँ। ये थोड़ा सा सौ डेढ़ सौ से ऊपर से है रूट डोमेन, लेकिन हम लोग इसको ट्रेनिंग के पर्पज से ले रहे हैं तो मैं इसको चूज कर लेता हूँ। तो ये वाला नीश और ये वाला साइट हम लोग चूज करेंगे, इसलिए चूज करेंगे कि इस पे ऑलरेडी हमने बात कर चुके हैं, हम लोग इस पे ऑलरेडी बात कर चुके हैं। जैसे टेक नीश ब्लॉग आइडियाज में हमने बात किया था, आर्टिकल राइटिंग में इसी टॉपिक पे आर्टिकल लिखा था, तो इसीलिए मैं इसी को चूज कर लेता हूँ ताकि आगे और अच्छे तरीके से इसी को समझाया जा सके और नीश नहीं निकालना पड़े, किसी और का ज़्यादा हार्म ना हो, क्योंकि ऑलरेडी ये नीचेस बात कर चुके हैं। अगर कोई दूसरा नीच लेके चलेंगे तो वो भी आप लोग ऐसा करोगे कि सारा साइट बना दोगे उसी पे तो वो कोई रैंक ही नहीं करेगा। तो इसीलिए हम यही लेके चलते हैं। बाकी और सारा जो नीसेस के लिस्ट है आप लोग खुद फाइंड करो, फिलिप्पा से फाइंड करो, मोशन इन्वेस्ट से फाइंड करो, जो आज मैंने मेथड बताया उससे फाइंड करो और उसी पे आप लोग काम करो, ठीक है। तो ये तो हो गया sure shot niche selection, जिससे कि पता चल जाएगी कि साइट का वैल्यूएशन कितना हो सकता है, मंथली इनकम टारगेट क्या रहेगा, मतलब आपको पता चल जाए कि कहाँ तक मैं जा सकता हूँ, कौन सी ट्रेन से जाना है, कितना आर्टिकल लिखना है, कितना बैकलिंक बनाना है, और अगर साइट सेल करूंगा तो मेरे को कितना आएगा, ये सारी चीज़ें पता चल जाती है sure shot मेथड से। तो इसी नीश को लेके हम आगे क्या करेंगे, आगे ट्रेनिंग को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें अगला हम बात करेंगे डोमेन सिलेक्शन के ऊपर कि कैसे हमें डोमेन सेलेक्ट करना है, हमारा डोमेन क्या होना चाहिए जो कि जल्दी से रैंक हो जाए, जल्दी से इंडेक्सिंग हो जाए, ये सारी चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे। तो आपको मीनवाइल देखो होमवर्क में क्या करना है कि अपने लिए जैसे मैंने नीश फाइंड किया ना, आपको एक नीश फाइंड करना है और वो होमवर्क में फाइंड करके खुद रखो। फिर डोमेन सिलेक्शन का वीडियो आएगा तो उसको देख के आप लोग अपने लिए एक डोमेन सेलेक्ट करो और फिर ऐसे ही ट्रेनिंग को हम लोग आगे प्रोसीड करते रहेंगे। बाकी ये जो पूरा प्लेलिस्ट है ना, ये प्लेलिस्ट बना दिया हूँ पेड ट्रेनिंग का, जिसको आप लोग हमेशा देख देख के फॉलो करके सीख सकते हो। कल वाला वीडियो आपको देखना मस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें मैंने बताया था नीश फाइंडिंग के बारे में। और बाकी ये प्लेलिस्ट आप अपनों के साथ शेयर कर सकते हो ताकि लोग चीज़ों से सीख सके, आपको दुआएं दे, मुझे दुआएं दे। और आज का वीडियो देखने के लिए आपको thank you so much. उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा से ये चीज़ें समझ में आई होगी। अगर फिर भी कोई इशू है तो टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ ज्वाइन कर सकते हो, नीचे कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हो। Thank you so much.